हेलो स्टुडेंट्स आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में आजमस वीडियो में अपनी कविता बहुत हुआ को पढ़ेंगे हम देखेंगे कि किस प्रकार से हमें सब्दों को पढ़ना है कविता का क्यार्थ है और अंत में कविता को संगीर के साथ सुनेंगे तो आजये देखते हैं कि कविता को किस प्रकार से हमें पढ़ना है कविता का नाम है बहुत हुआ बादल भाईया बहुत हुआ कीचड कीचड पानी पानी याद सभी को आई नानी सारा घर दिन राच चुआ जाएं कहां कहां पर खेलें घर में फसे बोरियत जेलें जियों पिंजरे में मौन सुआ सूरज दादा धूब खिलाएं ताल नदी सडकों से जाएं तुम भी भैया करो दुआ यह थी हमारी कविता आपको इस प्रकार से इन सब्दों का उचारण करना है आए जानते हैं हमारी कविता का क्या रथ है कविता का नाम है बहुत हुआ हम अक्सर कब कहते हैं बहुत हुआ जब कोई काम इतना ज्यादा हो जाता है कि उसकी हद ही हो जाती है वो खतम ही नहीं होता है और हम कह लेते हैं बहुत हुआ बस करो अब इससे ज्यादा नहीं हो सकता आईए देखते हैं इस कविता में आखिर ऐसा क्या हुआ कि इन बच्चों को कहना पड़ गया बहुत हुआ आप देख रहे हैं ना यहाँ पर कितने सारे बच्चे बने हुए हैं आईए इन बच्चों की समस्याओं को समस्ते हैं आखिर किस चीज की हद पार हो गई है पहली लाइन है बादल भाईया बहुत हुआ बादल भाईया बहुत हुआ बच्चे बादल से कहते हैं बादल भाईया बहुत हुगया है कीचर कीचर पानी पानी बहुत जादा कीचर कीचर पानी पानी हो गया है कीचड कब होता है जब बारिष होती है बहुत ज़्यादा बारिष हो रही है आप देख पा रहे होंगे चित्र में कितनी ज़्यादा बारिष हो गई है और बच्चे सभी परिसान है वो बादल से कह रहे हैं बादल भहिया बहुत हो गया हर जगह कीचर कीचर हो गया है पानी पानी हो गया है प्लीज बादल भाईया बहुत हुआ आगे क्या है याद सभी को आई नानी सारा घर दिन राच चुआ अक्सर क्या होता है जब कोई काम बहुत ही कठिन होता है या बहुत ही हमको परेसान कर देता है तो हम क्या करते हैं हमको अपनी नानी याद आ गई इतना कठिन काम है इसी तरीके से ये जो बच्चे हैं इनको अपनी नानी याद आ गई है याद सभी को आई नानी क्यों सारा घर दिन राच चुआ सारा घर दिन राच चुआ का मतलब होता है पानी टपकना इस तरीके से चुवा, इतना ज़्यादा पानी चू रहा है, सबी बच्चे क्या कर रहे हैं, कोई चाता लगा कर खड़ा है, बाहर भी देखो लोग चाता लगाए है, वो लूडो नहीं खेल पा रहा है, वो ड्राइंग कर रहा है, वो ड्राइंग भी नहीं कर पा रहा है, इतना ज़्याद बाहर भी पानी है, घर के अंदर भी पानी है, घर के अंदर पानी टपक रहा है, टप टप टप, और बाहर पानी ही पानी है, कीचड़ ही कीचड़ है, आखिर हम कहां जाएं, कहां खेलें, घर में फसें, बोरियत जेलें, घर में हम फस गये हैं और बोर हो रहे हैं, बहुत पिंजरे में माउन सुवा यहां पर एक सब्डाया है। यहां पर लिखा हुआ भी है आप देख पा रहें होंगे सुवा का अर्थ होता है儿 तोता अब यहां पर क्या कहते हैं बच्चे। जिस तरीके से पिंजणे में एक तोता बंद कर दिया जाता है या कोई भी चुड़िया बंद कर दी जाती है तो वो कितनी ज़्यादा सैड होती है क्यों सैड होती है क्योंकि उसकी आजादी छिन जाती है वैसे तो वो खुले आसमान में उड़ती है कभी अपने दोस्तों से बात करती है कभी दूसरे पक्षियों से बात करती है लेकिन पिंजरे में वो बंध है और वो क्या है? बिलकुल मौन है, बिलकुल साइलेंट हो गई है उसी तरीके से हमारे बच्चे घर के अंदर सांथ है, बोर हो चुके है इसलिए एक और सिक्षा मिलती है हमको कभी भी पक्षि को पिंजरे में बंध नहीं करना चाहिए अगर आपको कोई एक बंध कमरे में बंध कर दे और कहे सभी खिलाओने यहां यहीं खेलते रहो आप एक घंटे खेलेंगे, दो घंटे खेलेंगे लेकिन बार में क्या होगा? आप बोर हो जाएंगे अब सभी बच्चे सूरस दादा से दूआ करते हैं, प्रे करते हैं कि हे सूरस दादा जल्दी से जल्दी आप धूप खिला दीजिए जब धूप निकलेगी तब क्या होगा? जो सडकों पर पानी भरा हुआ है कीचड है, वो सब क्या हो जाएगा? सूख जाएगा इसलिए यहाँ पर लिखा है, ताल नदी सडकों से जाएगा ताल का मतलब क्या होता है? ताल का मतलब होता है पॉंड और नदी का मतलब रीवर जिस तरीके से सडकों पर पानी भर गया है, तो कहीं कहीं पर क्या लगता है? तालाब है और कहीं पर लगता है नदी बह रही है तो सभी बच्चे सूरज दादा से क्या कहते हैं कि हे सूरज दादा जल्दी से जल्दी धूप खिला दीजिये और इन ताल नदी को सुखा डालिए सब पानी खदम के डालिए जिससे हम बाहर निकल सकें हम खेल सकें और वो सभी बच्चों से कहते हैं कि तुम भी प्रे करो और जल्दी से जल्दी धूप निकले और बादल भहिया हमारे बारिस को रोपते यह थी हमारी कविता बहुत हुआ यह था इसका अर्थ आईए अब इस कविता को सुनते हैं संगीब के साथ बादल भहिया महत भुआ बहुत हुआ बहुत हुआ बहुत हुआ बादल भैया बहुत हुआ बादल भैया बादल भैया बहुत हुआ बादल भैया बादल भैया बहुत हुआ बादल भैया बादल भैया बहुत हुआ कीचड कीचड पानी याद सभी को आई नानी सारा घर दिन रात चुआ बहुत हुआ, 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 अरे बागल भया बागल भया बहत हुआ जाए कहां तहां पर खेले घर में पसे बोरियत जेले जो पिंजरे में मौन सुआ बहत हुआ बहत हुआ बागल भया बागल भया बहत हुआ अरे बागल भया बागल भया बहत हुआ अरे बागल भया बागल भया बहत हुआ बागल भया बागल भया बहत हुआ सूरज दादा घूप किलाए सूरज दादा घूप किलाए ताल मदी सडकों से जाए तुम भी भाईया करो दुआ बहुत हुआ बहुत हुआ बहुत हुआ बहुत हुआ बहुत हुआ कैसी लगी आपको ये कविता कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए इसी तरह इसका विता को गुन गुनाईए और दूसरों को सुनाईए आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई स्टुडेंट्स